फ्रेंड, आज हम काफ़ी समय से लोगों की क्वेरी आ रही थी कि सर यूपीएससी के सिलेबस के बारे में मतलब कि एक वीडियो बनाइए। तो हम यहाँ पास जो है तो यूपीएससी के सिलेबस का पूरा एक प्रकार से पूरा डीप एनालिसिस यहाँ पास करेंगे कि यूपीएससी के सिलेबस पे मतलब यूपीएससी आपसे क्या डिमांड करता है है ना। तो उससे रिलेटेड है तो यहाँ पास हम पूरा इस वीडियो में इसके हम दो वीडियो बनाएँगे। एक तो यहाँ पास इस वाले वीडियो में जो होगा तो पूरा प्रीलिम्स का जो है तो हम एक डीपली एनालाइज करेंगे कि आखिर प्रीलिम्स मतलब कि यूपीएससी आपसे क्या डिमांड करता है है ना। तो उसमें हालाँकि इसके मतलब कि यूपीएससी के सिलेबस में हर चीज़ें स्पष्ट तौर पे लिखी हुई हैं, उसमें कोई भी कहीं भी ज़रा सा भी संदेह नहीं कि इसमें कोई भटकाव है है ना। तो पूरी चीज़ें एकदम स्पष्ट तरीके से उसमें व्यक्त भी हैं, तो उस चीज़ को हम यहाँ पर देखेंगे। और इसमें हमने अपनी तरफ से कोई भी मॉडिफिकेशन मतलब यहाँ पास किया नहीं, हम सीधे ही यूपीएससी के सिलेबस जो यूपीएससी सिलेबस प्रोवाइड करवाती है डायरेक्ट हम उसी के सिलेबस को उठा करके यहाँ पास डिस्कस करेंगे और पूरा हम यहाँ पास एनालाइज करेंगे और हम जानेंगे कि क्या है यूपीएससी का पूरा का पूरा प्रीलिम्स का सिलेबस, है ना। और अपने हम नेक्स्ट वीडियो में मेंस के चारों पेपर्स का प्लस एसे का प्लस ऑप्शन जो अदर ऑप्शनल सब्जेक्ट और जो भी जैसे कि क्वालिफाइंग नेचर के सब्जेक्ट होते हैं तो उनका हम पूरा डीप एनालिसिस करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में और इस पे यहाँ पास हम डिस्कस करेंगे। एक तो ओवरव्यू देंगे, उसके बाद फिर पूरा प्रीलिम्स का सिलेबस एकदम डीप एनालिसिस होगा यहाँ पास कि हर एक पॉइंट से जो जो यूपीएससी की रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग पूरा यूपीएससी के सिलेबस से ही हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो हम चलते हैं सिलेबस की तरफ। पहले प्रीलिम्स की बात करते हैं कि पहली बात तो प्रीलिम्स में तो ये मोस्टली सभी को पता ही होगा कि यहाँ पास जो है तो दो अपने दो पेपर होते हैं इसमें, ठीक है। सभी जो दोनों पेपर होते हैं दो दो सौ अंकों के होते हैं, ठीक है। एक सी सेट का होता है अपना और एक जीएस का होता है, ठीक है। अब इसमें से ये तो दोनों ऑब्जेक्टिव पेपर हैं ही, साथ ही साथ यदि हम बात करते हैं कि जो पहला पेपर होता है तो मेन तो उसी पे ही मेरिट डिसाइड होती है, लेकिन जो सेकंड पेपर अपना होता है तो अपना एक क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जिसमें से आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स जो है तो पास करना मतलब लाना कंपलसरी है, अदरवाइज़ आपकी कॉपी चेक नहीं होगी फर्स्ट वाली, है ना। तो ये तो आपको यहाँ पर सी सेट यानी कि थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स ये आपको इसमें कंपलसरी है लाना। उसके बाद यदि बात करते हैं कि ये जो मतलब कि जो पेपर अपना होगा तो उसमें दो लैंग्वेज में पेपर होगा, हिंदी और इंग्लिश में, ठीक है। अब चलते हैं कि यदि हम बात करें कि इस पेपर की जो यदि हम स्टार्टिंग से उसमें तो ओवरव्यू ठीक ही है कि वो दो उसका पेपर होगा, ओवरव्यू पे हम चलते हैं। अब उसी तरह से ओवरव्यू हम लें कि मेंस में चले यदि, तो मेंस में क्या होता है कि आप लोगों को पता ही होगा कि जैसे कि यदि हम मेंस में बात करते हैं तो उसमें से पहले क्या होता है कि एक तो एक पेपर होता है, ये जो हमारे इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड पेपर होते हैं, ठीक है। तो उसमें से जैसे कि यहाँ पर जैसे कि प्रश्न पत्र का और खा के बात करते हैं तो इसमें से जो है तो ये जो इसको चूज़ करता है तो उसमें से अपनी आठवीं अनुसूची में जो बाईस भाषाएँ स्पेशली जो दी गई हैं तो उनमें से जो है तो कोई एक भाषा से रिलेटेड ये सब ये पेपर होता है, ठीक है। और ये प्रश्न पत्र खा का जो चयन करता है तो उसमें ये अंग्रेजी कंपलसरी होती है, है ना। तो ये यहाँ पास इसका होता है, ये भी क्वालिफाइंग नेचर का पेपर होता है, ठीक है। अब यदि हम बात करते हैं कि अपने मेन तो स्टार्टिंग यहाँ से होती है, जो कि जिससे कि हमारी जो मेंस जो होता है उसकी मेरिट बनती है, है ना। तो इसमें क्या होता है कि पहला पेपर जो है निबंध का होता है। निबंध आप लोगों को पता होगा कि 250 मार्क्स का निबंध है, ठीक है। तो ये काफ़ी मतलब कि मार्क्स को काफ़ी मेरिट बनाने में काफ़ी हेल्पफुल होता है निबंध, जो कि ढाई सौ नंबर का होता है, है ना। अब हम चलते हैं अपने प्रश्न पत्र नंबर दो पे यदि बात की जाए तो यहाँ पास यूपीएससी ने स्पष्ट एकदम सिलेबस को बहुत एकदम क्रिस्टल क्लियर किया हुआ है कि इसमें क्या-क्या चीज़ें आपके पेपर मतलब प्रश्न पत्र इस दो में यानी जी एस वन इसको बोला जा सकता है कि जी एस वन में क्या-क्या चीज़ें वो यहाँ पास सब वो है, है ना। मैं बात करूँ यहाँ पास इवन लोगों को जी एस पेपर में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, मोस्टली ज़्यादातर लोगों को ये पता भी नहीं होता है, है ना। तो ये चीज़ें हमें जानना बहुत ही ज़रूरी है कि हमारे जी एस वन में क्या है, जी एस टू में क्या है, जी एस थ्री में क्या है और जी एस फोर में क्या है, है ना। पूरे एकदम हमें उनको सब्जेक्ट वाइज पता होना चाहिए, बहुत ही बड़ी चीज़ है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है हमें जानना। यदि हम बात करते हैं कि अपने जी एस वन में, तो जी एस वन का यूपीएससी ने डायरेक्ट ही यहाँ पास बोला है कि उसमें क्या-क्या सब्जेक्ट इंक्लूड की गई हैं जी एस वन में। तो इसमें आपका है भारतीय विरासत और संस्कृति, ठीक है, heritage and art and culture का पोर्शन है। सेकंड उसमें इंक्लूड है वर्ल्ड हिस्ट्री। थर्ड यहाँ पास अपना है जियोग्राफी, भूगोल, है ना। और नेक्स्ट अपना है समाज, सोसाइटी। ये आपके जी एस वन के पार्ट हैं, ठीक है। कौन कौन से? भारतीय विरासत और संस्कृति, सेकंड विश्व का इतिहास, भूगोल और समाज, सोसाइटी यानी। तो ये जो है ये चार पार्ट जो है तो आपके जी एस वन में आते हैं, ठीक। ये है आपका दो सौ अंकों का। अब यदि हम बात करते हैं कि जी एस थर्ड में, सॉरी जी एस है तो सेकंड, लेकिन प्रश्न पत्र नंबर तीन, तो इस पे यदि हम बात करते हैं तो इसमें क्या क्या आपका है। अब हम direct G S two G S three में ही बात करेंगे, है ना। तो हम जी एस टू पे यदि आते हैं तो जी एस टू में कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पर यू पी एस सी मतलब यहाँ पर इसमें शामिल किए गए हैं यूपीएससी द्वारा। तो यदि हम बात करते हैं तो इसमें आपका है शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध। ये आपके पाँच पोर्शन हैं जो कि जी एस टू में आते हैं, ठीक है। ये आपको एकदम माइंड पे फिक्स हो जाना चाहिए कि जी एस वन के क्या क्या पार्ट हैं, जी एस टू में क्या क्या पार्ट हैं, ठीक है। तब जो है तो हमारी तरी जो तैयारी होती है बहुत ही रणनीतिक दृष्टि से एक सही डायरेक्शन पे तैयारी हो पाती है और हम बेहतर तरीके से चीज़ों को एनालाइज कर पाते हैं कि क्या यहाँ पर कौन सी पेपर में किस पेपर के लिए ज़्यादा रिलेवेंट ये टॉपिक होगा, है ना। ये हमें बहुत ही ज़्यादा स्पष्ट होना चाहिए, ठीक है। तो जी एस टू में आपके क्या क्या होंगे? शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ठीक है। Polity, governance, social justice and international international relation, ये हो गया आपका जी एस टू का पार्ट, ये भी ढाई सौ नंबर का। नेक्स्ट पे यदि हम चलते हैं तो आपका चलता है जी एस थ्री। तो जी एस थ्री में कौन कौन से पार्ट यदि हम बात करते हैं तो इसमें आपका आता है प्रौद्योगिकी, बोले तो साइंस एंड टेक, आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जैव विविधता, ठीक है, इकोलॉजी से रिलेटेड है, इन्वायरमेंट यानी पर्यावरण, डिफेंस सिक्योरिटी और आपदा प्रबंधन। ये पार्ट हमारे हैं किसमें? जी एस थ्री में। फिर से एक बार देख लेते हैं, प्रौद्योगिकी, आर्थिक विकास, जैव विविधता, पर्यावरण, सुरक्षा और आपदा प्रबंधन, ये है हमारे जी एस थर्ड का पोर्शन, ठीक है, एकदम क्लियर होना चाहिए। ये भी अपना हो गया जी एस थर्ड का हो गया। अब यदि हम चलते हैं अपने जी एस फोर की बात, तो जी एस फोर का स्पेशल क्या नाम है जी एस फोर का, तो इस पे यदि हम आते हैं तो इस पेपर का नाम है नीतिशास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिरुचि, ठीक है, एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड, ये आपका हो गया जी एस फोर का पेपर। इसको कॉमनली एथिक्स बोल दिया करते हैं, लेकिन इसका मेन पूरा पेपर नाम क्या है? नीतिशास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिरुचि। ये आपका जी एस फोर का पेपर हो गया। और ऑप्शनल में तो बस वही है कि उसके दो पार्ट होते हैं, तो जिसको जो कि दोनों ढाई ढाई सौ को होते हैं, पाँच सौ का टोटल अपना ऑप्शनल होता है, ठीक है। तो इसमें से साथ ही साथ ही हम टोटल पूरे मार्क्स की बात करें कि टोटल जो होता है तो 2025 नंबर का पूरा एग्ज़ाम होता है, जिसमें से आपके ऑप्शनल के 500 मिला दिया जाए तो इसका जो टोटल होता है साढ़े सत्रह सौ होता है, और प्लस आपका जो इंटरव्यू के मार्क्स जो होते हैं वो 275 का होता है इंटरव्यू, ठीक है। तो इसको सभी को जब ऐड कर दिया जाता है तो आपके टोटल होते हैं 2025 अंक। इसमें से ही आपकी मेरिट डिसाइड होती है और इसी के रैंक के हिसाब से आपको पोस्टें मिलती हैं, ठीक है। तो ये हो गया प्रीलिम्स का अपना सिलेबस और एक ओवरव्यू मेंस का भी है। और हम यदि बात करते हैं कुछ स्पेशल सी चीज़ें हैं जिसे लोग प्रायः ध्यान नहीं देते हैं, इस पे देखते हैं कि इसने स्पेशल तौर पे यूपीएससी ने अपने सिलेबस में ये चीज़ें मेंशन भी किया है। क्या?
कि जैसे भारतीय भाषा और अंग्रेजी के जो प्रश्न पत्र हैं, ठीक है, तो किस लेवल के होंगे, वो होंगे मैट्रिकुलेशन, है ना, इट मीन्स टेंथ स्तर के अथवा समकक्ष स्तर के होंगे, जिनमें केवल ये क्वालिफाइंग नेचर के होंगे, ये बताया गया है। साथ ही साथ जो है तो इनको जो है मेरिट लिस्ट, जब मेरिट जो डिसाइड होगी फाइनल, उसमें इनके नंबर्स को ऐड नहीं किया जाता है, ये बात हो गई, ठीक है, क्वालिफाइंग नेचर वाले पेपर को जो मेंस में होंगे तो। उसके बाद यहाँ पर सेकंड नंबर पर बताया है कि सभी उम्मीदवारों के जो निबंध जो हैं वो सामान्य अध्ययन तथा वैकल्पिक विषय के जो प्रश्न पत्रों का जो मूल्यांकन है वो भारतीय भाषा तथा अंग्रेजी की उन्हें उनके जो निर्धारित किए गए वो हैं उसी प्रश्न पत्र के साथ ही किया जाएगा, ठीक है। लेकिन जो सामान्य अध्ययन और वैकल्पिक विषय के जो प्रश्न पत्र हैं उन पर केवल ऐसे उम्मीदवारों के मामले में ही विचार किया जाएगा जो इन ये जो प्रश्न पत्र हैं उसमें न्यूनतम यदि आप 25% अंक प्राप्त करते हैं तभी आपकी कॉपी मेंस की चेक होगी, ठीक है। ये बात स्पष्ट होनी चाहिए कि जो क्वालिफाइंग नेचर के हमारे पेपर हैं मेंस में, है ना, जो रीजनल लैंग्वेज और इंग्लिश वाला क्वालिफाइंग पेपर होता है उसमें आपको मिनिमम 25% मार्क्स लाने कंपलसरी हैं, अदरवाइज़ आपकी कॉपी चेक नहीं होगी मेंस की, और भी जो G S one G S two की होंगी तो। इसलिए must you must be qualifying this compulsory paper, ठीक है। यहाँ पास आपको 25% जो इनमें क्वालिफाई करना ही करना है तभी आपकी कॉपी चेक होंगी। ये बात ध्यान अच्छे तरीके से आपके माइंड में क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, ठीक है। वहीं यहाँ पर जैसे थोड़ा सा इसमें से फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है किसको, कि जो भारतीय भाषाओं के जो पहला प्रश्न पत्र है तो इनके लिए अनिवार्य नहीं है। किसके लिए, अपने जो नॉर्थ ईस्ट के हैं जैसे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम राज्य, इनके लिए कंपलसरी नहीं है, ठीक है। अब यदि हम भाषा की बात करते हैं कि यूपीएससी के लिए कि कैसे लैंग्वेज की भी बहुत सी चीज़ें होती हैं, काफ़ी मतलब लोगों को इस चीज़ के बारे में काफ़ी पता नहीं होता है, है ना। तो इस चीज़ की यदि बात करें तो जैसे इसमें बताया गया कि प्रश्न पत्र का और खा को छोड़कर जो उम्मीदवारों को सभी प्रश्नों के उत्तर संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किसी भाषा या अंग्रेजी में देने का विकल्प होगा। यानी कि यहाँ पर ये बताया गया है कि यहाँ पर जो प्रश्न पत्र का और खा है तो यहाँ पर ये बताया कि वो इनको छोड़कर के जो उम्मीदवार है, मतलब कि पेपर का जो पैटर्न है तो वो तो हिंदी इंग्लिश में ही आता है, ये आपको पता ही होगा। लेकिन आप यदि आंसर देना चाहते हैं तो पहले तो डिसाइड ही होता है, उसके बाद जो है तो आपको जो इस संविधान की आठवीं अनुसूची के लगभग जो बाईस भाषाएँ हैं उनमें से आप उसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है। साथ ही अंग्रेजी में भी इसका दे सकते हैं आंसर, ठीक है। इसका तो आपके पास ऑप्शन है। इसके बावजूद ऐसे उम्मीदवारों को वैकल्पिक पेपर जो अंग्रेजी है तो तो अंग्रेजी में ही लिखना होगा, उसमें कोई भी ऑप्शन आपके पास नहीं होगा, ठीक।
और जो पेपर एक से लेकर आपके पास जो पाँच पेपर होता है उसको भारत के संविधान के आठवीं अनुसूची के उस पर ही लिखने होंगे, तो ये तो ठीक ही है। अब यहाँ पर और चीज़ें बताई गई हैं कि जैसे जो उम्मीदवार प्रश्न पत्र के उत्तर देने के लिए जो संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल जो भाषा है उसमें से किसी एक भाषा का चयन करते हैं और ये और यदि वो चाहें तो केवल तकनीकी शब्दों यदि कोई हो का विवरण स्वयं द्वारा चयन की गई भाषा के अतिरिक्त ब्रैकेट में अंग्रेजी में दे सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देने की बात है, जैसे हम चीज़ें अपनी लिपि तो को कुछ और चुनते हैं और उसमें से और दूसरी भाषा का प्रयोग करने लगते हैं तो उसका भी नकारात्मक असर पड़ता है। यहाँ पास उसने स्पष्ट तौर पे यूपीएससी ने कहा है कि कुछ ऐसे जो तकनीकी शब्द हैं उन तकनीकी शब्दों को हम ब्रैकेट में अंग्रेजी में लिख सकते हैं। इसके इससे भी यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन भी लगाया गया है। तथापि उम्मीदवार ये जान लें, ये स्पष्ट होना चाहिए कि यदि वे उपर्युक्त नियम का दुरुपयोग करते हैं तो इस कारणवश कुल जो प्राप्तांक हैं जो कि उन्हें अन्यथा प्राप्त हुए होते हैं तो उनमें से कटौती की जाएगी। याद रखना चाहिए, है ना, कि यदि आप हिंदी भाषी हैं तो ज़्यादा उसमें से अपने आंसर राइटिंग में इंग्लिश का प्रयोग करेंगे तो उसका नकारात्मक असर पड़ता है। ये बात स्पष्ट होनी चाहिए और उसके नंबर भी कटते हैं। यहाँ पास यूपीएससी ने स्पेशली मेंशन किया है, ठीक है। तो ये बात भी ध्यान देने की ज़रूरत है सिलेबस में। अब हम चलते हैं इंटरव्यू की बात करते हैं कि इंटरव्यू में भी यूपीएससी ने एकदम स्पष्ट तौर पे कहा है कि उम्मीदवार का साक्षात्कार एक बोर्ड द्वारा होगा, ठीक है, जिसके सामने उम्मीदवार के परिचय वृत्त का अभिलेख होगा, ठीक है, उसका पूरा डॉक्यूमेंट्स उनके पास होगा, ठीक है, कैंडिडेट का। अब उससे जो है तो सामान्य रुचि की बातों पर ही प्रश्न पूछे जाएंगे। ये जो है इसका उद्देश्य यहाँ पर बताया गया है यूपीएससी के द्वारा कि उसका उद्देश्य जो है ये उस इस उद्देश्य से होगा कि सक्षम और निष्पक्ष प्रेक्षकों का जो बोर्ड है यह जान सके कि उम्मीदवार लोक सेवा के व्यक्तित्व की दृष्टि से उपयुक्त है कि नहीं, यानी उसका पर्सनैलिटी को जज किया जाता है, ठीक। और इस परीक्षा के जो उम्मीदवार की जो मानसिक क्षमता है उसको जांचने के अभिप्राय से की जाती है, ठीक है। उसकी मेंटल एबिलिटी को यहाँ पर जज की जाती है, उसकी पर्सनालिटी को जज करने के लिए ये इंटरव्यू होता है। मोटे तौर पर जो इस परीक्षा का प्रयोजन जो है वास्तव में न केवल उनके बौद्धिक गुणों को अपितु उसके सामाजिक लक्षणों, सामाजिक घटनाओं में उसकी रुचि का भी मूल्यांकन करता है कि आप समाज से कितना जुड़े हुए हैं, आप अपनी दैनिक घटनाओं के बारे में कितना जानते हैं, ठीक है, किसी भी प्रकार की समस्या है, है तो उसको आप किस प्रकार से टैकल करते हैं, ठीक है, समाज में आपका किस प्रकार से इंटरेक्शन हो सकता है, इस प्रकार की चीज़ों को आपके इंटरव्यू के जरिए आपकी पर्सनालिटी जज की जाती है। और इसमें जो है तो उम्मीदवार की मानसिक सतर्कता, आलोचनात्मक ग्रहण शक्ति, स्पष्ट और तर्कसंगत प्रतिपादन की शक्ति, संतुलित निर्णय की शक्ति, रुचि की विविधता और गहराई, नेतृत्व और सामाजिक संगठन की योग्यता, बौद्धिक और नैतिक ईमानदारी की भी जांच की जा सकती है, ठीक है। यानी कि जो हमारा ऑलरेडी पेपर फोर एथिक्स का पेपर होता है वो तो आपसे लिखवा लिए, अब हम वो व्यवहार में भी इस चीज़ को चेक कर सकते हैं आपके इंटरव्यू में कि जो आपने लिखा क्या आप में वाकई में मतलब कि आप पेपर फोर जो एथिक्स है आप में वाकई में वो चीज़ें ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, अभिरुचि, ये चीज़ें हैं कि नहीं, ये चीज़ भी इंटरव्यू के ज़रिए देखी जाती हैं। ठीक है, पूरी तरह से आपका व्यक्तित्व का परीक्षण होता है इस पर। वहीं जो साक्षात्कार होता है उसमें प्रतिपरीक्षण जो जैसे कि क्रॉस एग्जामिनेशन की प्रणाली नहीं है ये, क्योंकि ये तो आपके मेंस एग्जाम में ऑलरेडी इसमें देख लिया कि आपके पास कितना नॉलेज है, ये चीज़ें तो आपके मेंस में हो चुकी हैं। ठीक है, तो यहाँ पास आपके उस बारे में, आपकी नॉलेज के बारे में या इन्फॉर्मेटिव कितना आप हैं इसके बारे में बिल्कुल जज करने का प्रयास नहीं होता है। इसमें स्वाभाविक नॉर्मल बात वार्तालाप के माध्यम से उम्मीदवार के जो मानसिक गुण हैं उनका पता किया जा सक किया जाता है। ठीक है, लेकिन वह वार्तालाप एक विशेष दिशा में और विशेष प्रयोजन से किया जाता है। ठीक, साथ ही साक्षात्कार परीक्षण जो है तो उम्मीदवारों के विशेष या सामान्य ज्ञान की जांच करने के प्रयोजन से नहीं है। वहाँ पर आपको जीएस या जीके नहीं जानना चाहते कि आप कितना जानते हैं, कितना इन्फॉर्मेशन आपके पास है। ठीक है, ये इंटरव्यू का बिल्कुल भी पर्पज़ नहीं है, यहाँ पास स्पष्ट तौर पे बताया भी गया है, क्योंकि उसकी जो जाँच है तो वो तो मेंस एग्जाम में हो चुकी है। ठीक है, तभी तो आप आप में वो एबिलिटी है, तभी तो आप इसको क्वालिफाई करके यहाँ पास इंटरव्यू तक आए हो। तो ये तो बिल्कुल यहाँ पास नहीं जानना है, बल्कि उम्मीदवारों से ये आशा की जाती है कि वे न केवल अपने शैक्षणिक विषयों, विशेष विषयों में ही पारंगत हों, बल्कि उन घटनाओं पर भी ध्यान दें जो उनके चारों ओर अपने राज्य, देश के भीतर और बाहर घट रही हैं। यानी कि वो करंट से आप कितना अपडेट हैं इस चीज़ के बारे में इंटरव्यू में जानने का प्रयास होता है। साथ ही साथ जो आप रह रहे हैं, जहाँ रह रहे हैं, अपने चारों ओर के वातावरण में, अपने राज्य में, अपने देश में, अपने यहाँ तक कि इवन वर्ल्ड में क्या किस प्रकार की घटनाएँ घट रही हैं, क्या चल रही हैं, वर्तमान की जो आधुनिक विचारधाराएँ हैं, है ना, जो जिस प्रकार से चीज़ें हो रही हैं, नई नई खोजें, नई इन्वेंशंस जो हो रहे हैं, उस ये चीज़ें भी आप से यहाँ पास जज मतलब चेक करने की कोशिश होती है कि आप इन चीज़ों से कितना ज़्यादा एक प्रकार से कदमताल कर सके हैं, कितना ज़्यादा आप इन चीज़ों से अपडेट हैं, है ना, जो कि एक जो कि किसी सुशिक्षित युवक में जिज्ञासा पैदा कर सकती है, उस प्रकार की रुचियाँ आप में हैं कि नहीं, ये चीज़ यहाँ पास पता करने का प्रयास होता है। अब यदि हम बात करते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा में यदि हम डीप में यदि बात करें कि जो हमारे प्रीलिम्स एग्जाम होता है जी एस वन, तो जी एस वन का जो है तो स्पेशली इसमें क्या क्या चीज़ें यहाँ पर मेंशन किया है यूपीएससी ने, हम ये देखते हैं, है ना। स्पेशल तौर पे यहाँ पर यूपीएससी ने बताया है, यदि हम डीप में चलते हैं प्रीलिम्स में, कि क्या क्या इसमें पूछेगा। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामयिक घटनाएँ, करंट अफेयर्स कैसा, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इसमें स्पष्ट किया हुआ है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भारत का इतिहास, यानी राष्ट्रीय आंदोलन को स्पेसिफिक तरीके से यहाँ पर हाईलाइट भी किया गया है, है ना। मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन भी काफ़ी कुछ आते भी हैं, उनका वेटेज ज़्यादा होता भी है। वहीं भारत एवं विश्व भूगोल, भारत एवं विश्व का प्राकृतिक, सामाजिक, आर्थिक भूगोल, ठीक, यानी कि प्राकृतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल का पोर्शन ये भी पूछा जाएगा। भूगोल से ये हो गया। नेक्स्ट यदि बात करते हैं भारतीय राज्यतंत्र और शासन संविधान, संविधान से रिलेटेड है, ठीक है ना, जिसमें से राजनैतिक प्रणाली, पंचायती राज, लोकनीति, अधिकारों संबंधी मुद्दे आदि, जो और भी करंट से चीज़ें जुड़ी हुई हैं, ठीक। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सिलेबस में। यहाँ पास क्या दिया हुआ है कि नेक्स्ट में है आर्थिक और सामाजिक विकास, सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड है, है ना, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट से रिलेटेड है। गरीबी, स्पेशल तौर पे यहाँ पास गरीबी को मेंशन किया गया है सिलेबस में, हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, है ना। ये चीज़ें बहुत ही, यानी कि कहीं भी गरीबी की जैसे कोई भी आर्टिकल या कोई भी चीज़ है तो यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गरीबी, समावेशन, जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र में की गई पहल और आदि ईटीसी, है ना, एटसेट्रा, है ना। तो ये चीज़ें स्पेशली मेंशन की गई हैं। चलते हैं यदि हम नेक्स्ट पे बात करते हैं इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो है, तो यहाँ पर क्या मेंशन किया है यूपीएससी ने प्रीलिम्स में, पर्यावरणीय पारिस्थितिकी जैव विविधता, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी है, मौसम परिवर्तन संबंधी सामान्य मुद्दे हैं, ठीक है, जो पूरी भारत की कृषि ही इस पर डिपेंड है, है ना, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बात करें तो ये तो वैश्विक दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा मौसम संबंधी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, है ना। ये हो गया जिनके लिए विषयगत विशेषज्ञता आवश्यक नहीं, यानी कि इसको बहुत ज़्यादा एक प्रकार से ऐसा नहीं कि इसका स्पेशलाइजेशन की ज़रूरत है, बल्कि इसके एक प्रकार से जनरल आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। यहाँ पास ये एस्पेक्ट करता है यूपीएससी, ठीक। और यदि विज्ञान की बात, जैसे सामान्य विज्ञान यहाँ पास बोला गया है जनरल साइंस, ठीक है, ना कि कोई स्पेसिफिक जैसे कि फिजिक्स, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान, इस तरह की चीज़ें, एक सामान्य विज्ञान जो कि एक सामान्य व्यक्ति को जानने जानना जरूरी होता है, है ना, वो चीज़ें। अब यदि हम बात करते हैं कि पेपर टू, वो तो पेपर वन की चीज़ें हो गई। अब पेपर टू पे यदि हम डीप एनालिसिस करते हैं तो इसमें क्या क्या चीज़ें यूपीएससी पूछेगा। सी सेट बोले तो इसको सी सेट भी बोला जाता है पेपर टू को, है ना। तो सी सेट में आपके क्या पूछा जाएगा, बोधगम्यता से रिलेटेड क्वेश्चन, संचार कौशल सहित अंतर्वैयक्तिक कौशल, तार्किक कौशल और विश्लेषणात्मक सब क्षमता, डिसीजन मेकिंग से रिलेटेड निर्णय लेना और समस्या का समाधान, सामान्य मानसिक योग्यता, आधारभूत संख्या, संख्या जैसे कि अपने टेंथ लेवल तक की अपनी मैथ मैथ्स हो गई, ठीक है, जिसमें से संख्या और उनके संबंध, विस्तार क्रम, इससे रिलेटेड चीज़ें आती हैं। वहीं डाटा वगैरह से रिलेटेड जैसे कि चार्ट हो गया, पाई पाई चार्ट वगैरह हो गया, ग्राफ हो गए, है ना, डाटा से रिलेटेड चीज़ें हो गई, तो ये भी टेंथ लेवल तक की ये आपके सी सेट में आती हैं, ठीक। इससे बाहर चीज़ें नहीं आती हैं, इसीलिए हमें ज़रूर पता होना चाहिए कि सिलेबस क्या है। तब सिलेबस ओरिएंटेड ही तैयारी जो होती है एकदम सटीक होती है। और आपको ये तैयारी हम करते हैं तो तैयारी के दरमियान बेहतर तैयारी और बेहतर रणनीति के लिए सिलेबस हमें हर पल हर क्षण सिलेबस की ज़रूरत पड़ती है। विदाउट सिलेबस हम यूपीएससी बिल्कुल भी क्रैक नहीं कर सकते। सिलेबस हमारे माइंड पे हर समय होना चाहिए, तभी जो है तो यूपीएससी को हम एक राइट वे पे तैयारी कर पाएंगे। क्योंकि ये तो एक समुद्र है, है ना, यहाँ पास यदि आप तैरना चालू करेंगे तो इसकी कोई लास्ट एंडिंग नहीं है। और यदि हम एक सही डायरेक्शन पे एक पता होगा, राइट वे पे जब हम करेंगे तो निश्चित तौर पे है तो हमें सफलता मिलेगी ही मिलेगी, ठीक। यहाँ पास कुछ यूपीएससी ने चीज़ें भी मेंशन की हैं कि जो प्रारंभिक परीक्षा का जो पेपर टू है क्वालिफाइंग नेचर का होगा, ये बात हम लोगों ने कर ली अभी पहले से ही, ठीक है, जिसके लिए न्यूनतम आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाने कंपलसरी हैं, ठीक। तो ये था पूरा प्रीलिम्स का, हमने डीप एनालिसिस सिलेबस का किया दोस्तों। और हम अपने नेक्स्ट वीडियो पे मेंस का पूरा एकदम deep G S one, G S two, G S three पूरा चीज़ें एकदम डीप एनालिसिस करेंगे, जो होगा नेक्स्ट वीडियो पे। तो बस इस वीडियो को दोस्तों इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।